हाँ तो Flipkart big billion day sale start होने ही वाला है और इस साल अगर आप iPhone परचेस करने का प्लान बना रहे हो और सोच रहे हो कि ईएमआई पर हम परचेस कर लें तो क्या है पूरा प्रोसेस यहाँ पर इस वीडियो में पूरा कंप्लीटली आपको बताने वाला हूँ। बहुत कम टाइम बचा हुआ है सेल स्टार्ट होने में और अगर आपको कोई भी iPhone परचेस करना है तो यहाँ पर काफ़ी स्ट्रेटजीज और काफ़ी ट्रिक्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो वो ट्रिक्स एंड टिप्स वाले वीडियो में बहुत जल्दी लेकर के आने वाला हूँ, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और इसके अलावा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसको भी ज्वाइन करके रखिए, क्योंकि यहाँ पर जो जैसी सेल स्टार्ट होगी फटाफट काफ़ी सारी डील हमारे सामने आएगी और उतने वीडियो में यहाँ पर नहीं दे पाऊंगा, तो काफ़ी सारी शानदार डील्स आपको वहाँ पर मिलेगी जो कि थोड़ी बहुत देर के लिए आती है। तो उन डील को अगर आप ग्रैब करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करके रखिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि सारे वीडियो आपको टाइम पर मिलते रहें। तो अपन आ चुके हैं फ्लिपकार्ट के ऊपर और यहाँ पर iPhone को अपन सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका जो प्राइस है वो Flipkart big billion day sale के दौरान आने वाला है पचास हज़ार रुपये के आसपास में, सभी कार्ड डिस्काउंट वगैरह लगा करके। Credit card की बात करें तो यहाँ पर HDFC bank के Credit card पर आपको डिस्काउंट मिलेगा। नहीं है आपके पास में तो अभी भी टाइम है, बनवा लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से। अब नीचे यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, पहला है पे विथ ईएमआई और दूसरा है Buy Now. दोनों ही ऑप्शन से आप सेम प्रोसेस पर पहुंच जाएंगे। अपन यहाँ पर सीधा पे विथ ईएमआई पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर कुछ प्लान और एक्सेसरीज का ऑप्शन आ रहा है, अगर आपको ऐड करना है तो कर लेना, नहीं करना है तो इसको अपन स्किप करते हैं सीधा सा। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फ्लिपकार्ट से आप अगर iPhone परचेस करेंगे तो आपको ओपन बॉक्स डिलीवरी मिलेगी। तो ओपन बॉक्स डिलीवरी के ऊपर आपको काफ़ी सारी चीज़ें ध्यान रखने की ज़रूरत है, तो उसका वीडियो मैं आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको देख लेना, एक एक चीज़ को अच्छे से फॉलो करना ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। अब यहाँ पर आपको प्राइजेस वगैरह दिख जाएंगे। कंटिन्यू विथ ईएमआई पर अपन क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आपके सारे ही कार्ड के ऑप्शन दिख जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर अभी आप देख रहे हैं बजाज फाइनेंसिव के कार्ड पर आपको No Cost EMI देखने को मिल रही है। और सी प्लान्स पर अपन क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सारे ही प्लान्स सामने आ जाएंगे। बजाज के कार्ड पर अपन क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे अभी दो ऑप्शन आपको मिल रहे हैं, या तो आप नाइन मंथ की ईएमआई करवा सकते हैं या फिर आप करवा सकते हैं ट्वेल्व मंथ की ईएमआई। और इतने ज़्यादा टाइम ड्यूरेशन के लिए No Cost EMI के ऑप्शन बहुत कम देखने को मिलते हैं, जनरली थ्री मंथ और सिक्स मंथ के ऑप्शन मिलते हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया टाइम है। सेल के दौरान भी ये ऑफर यहीं पर रहेगा। आप डेफिनेटली अगर आपके पास में बजाज फाइनेंसिव का कार्ड है तो आप करवा सकते हैं। बाकी अगर ये कार्ड आपके पास नहीं है और किसी दूसरे कार्ड से आप ईएमआई करवाने का प्लान कर रहे हैं तो यहाँ पर हो सकता है कि सेल के दौरान कुछ और कार्ड्स पर भी No Cost EMI के ऑप्शन आ जाएँ, और अगर नहीं आते तो फिर यहाँ पर आपका 14 से 16% के आसपास में इंटरेस्ट लगने वाला है। बस इसके बाद में यहाँ पर प्लान को सिलेक्ट करना है और चूज प्लान पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कार्ड डिटेल डालने का ऑप्शन आ जाएगा। और जो कार्ड आप सिलेक्ट कर रहे हैं वो आपने ऑलरेडी ऐड करके रखा हो तो उसकी डिटेल तुरंत यहाँ पर आ जाएगी। अगर ऑलरेडी ऐड करके नहीं रखा हुआ है तो यहाँ पर डिटेल आपको उसी टाइम पर डालना पड़ेगी। और अगर आप सेल के दौरान अर्ली एक्सेस में परचेस कर रहे हैं तो कार्ड की डिटेल पहले ही सेव करके रख लेना।
बस यहाँ से जैसे ही आप पेमेंट करेंगे आपका No Cost EMI हो जाएगा और आप परचेस कर पाएंगे कोई भी iPhone No Cost EMI के ऊपर। और वीडियो खत्म करने से पहले यहाँ पर एक मेरा स्ट्रॉन्ग सजेशन आपको रहेगा कि अगर आपको स्पेसिफिक इसकी नीड है या फिर आप ऑलरेडी इसको कैश पे परचेस कर सकते हैं और अगर आपका काम किसी और फ़ोन से चल सकता है तो यहाँ पर iPhone को ईएमआई पर परचेस मत करना। किसी भी ईएमआई ट्रैप में फंसने से बचना है आपको। हाँ, अगर आप इतना इनफ कमाते हैं कि इसकी ईएमआई आसानी से चली जाएगी और आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।